सुमन कब से आलोक की राह देख रही थी। उसका बेटा कुणाल ट्यूशन से वापस आ चुका था। कुणाल बेटा, अपने पापा को फोन करके पूछो कहाँ रह गए वो। इतनी देर तो वो कभी नहीं लगाते।
आते ही होंगे मम्मी, आपको कुछ चाहिए तो मुझे बता दो।
नहीं बेटा, मुझे कुछ नहीं चाहिए। ये कहकर सुमन दरवाजे की तरफ देखने लगती है। आलोक को गए दो घंटे हो गए थे। इतनी देर तक वो कभी भी सुमन को अकेला नहीं छोड़ता था, जब से सुमन व्हील चेयर पर आई थी। ये बात तकरीबन आठ महीने पहले की है। एक दिन आलोक, कुणाल और सुमन फिल्म देखने के लिए गए हुए थे। हॉल से निकलने के बाद आलोक अपनी गाड़ी पार्किंग से लेने के लिए जा ही रहा था कि एक तेज रफ्तार गाड़ी उसकी तरफ आ रही थी। वो अपनी जेब से चाबी निकालने में व्यस्त था, तभी सुमन की नजर उधर जाती है। वो आलोक का हाथ खींचने के चक्कर में गाड़ी की चपेट में आ जाती है और उसकी कमर पर बहुत तेज चोट लगने के कारण उसकी कमर की हड्डी टूट जाती है। तब से वो व्हीलचेयर पर ही थी और आलोक उसका बहुत ख्याल रखता था। दरवाजे की घंटी बजती है। कुणाल दरवाजा खोलने के लिए जाता है।
पापा कहाँ रह गए थे? मम्मी कब से परेशान हो रही हैं। बस बेटा थोड़ी देर हो गई।
आलोक सुमन के पास जाता है। कहाँ रह गए थे? तुम्हें पता है मुझे कितनी घबराहट हो रही थी।
हाँ थोड़ी देर हो गई एक्चुअली मेरा एक दोस्त मिल गया था। उसने फिर एक डॉक्टर के बारे में बताया तो मैं उसके साथ वहाँ चला गया।
तुम भी ना, शहर के सबसे बड़े डॉक्टर ने मना कर दिया है कि अब मैं कभी भी अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो सकती, और तुम हो कि आए दिन किसी न किसी डॉक्टर के पास चले जाते हो।
ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है सुमन। अगर मेरा ध्यान उस दिन उस गाड़ी पर होता तो तुम्हारी ये हालत ना होती।
होने को कोई नहीं टाल सकता। मैंने आलू बोले थे, लेकर आए हो?
हाँ मैं आलू ही खरीद रहा था जब वो मिला था। लेकर आया हूँ। थोड़ी देर रुको, फिर खाना बनाता हूँ।
कुणाल अपने पापा को पानी लाकर देता है। आलोक पानी पीने के बाद सारा सामान निकालकर मेज पर रखता है कि सुमन की हंसी छूट जाती है। अरे ये तुम कैसे आलू लेकर आए हो? एक आलू बड़ा है, बाकी सब इतने छोटे छोटे, ऐसा लग रहा है कि आलू के बच्चे लेकर आए हो। ये कहकर वो हंस पड़ती है और उसकी बात सुनकर आलोक और कुणाल भी हंसने लगते हैं। <laughs> कि तभी वो छोटे छोटे आलू मेज पर कूदने लगते हैं।
सही पहचाना सही पहचाना, हम सब तो बच्चे ही हैं।
आलू को बोलता हुआ देखकर वो तीनों सहम जाते हैं। तभी वो बड़ा आलू बोलता है,
लगता है मेरे बच्चों ने आप सबको डरा दिया। कितना भी मना करो, ये लोग शैतानी करने से बाज नहीं आते। असल में एक jadui aalu हूँ और ये मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं।
jadui aalu? आ, आलू के बच्चे? हे भगवान, ये मैं क्या सुन रही हूँ? तुमने सुना आलोक, ये क्या कह रहे हैं?
सुन भी रहा हूँ और देख भी रहा हूँ। वाह, कितना सुंदर घर है। अरे देखो देखो, उधर कितनी सारी मछलियाँ हैं।
वहाँ पर रखे एक एक्वेरियम के पास में वो सब उछलते कूदते पहुँच जाते हैं और एक्वेरियम के बाहर से उन मछलियों को देखने लगते हैं।
बाबा, देखो कितनी रंग बिरंगी मछलियाँ हैं। ये सुनहरे रंग वाली तो कितनी प्यारी लग रही है।
सब लोग एक्वेरियम की तरफ़ देख रहे थे।
मम्मी, पापा, ये सब क्या हो रहा है? क्या सब्ज़ियाँ भी बोलती हैं? वो भी नाचती कूदती हैं? बेशक, हम लोग कोई आम सब्ज़ी नहीं है। मैं jadui aalu हूँ और ये मेरे बच्चे हैं।
सुमन, आलोक और कुणाल उन बच्चों को देख रहे थे। वो बच्चे जैसे ही मछली पर हाथ लगाने की कोशिश करते हैं, उससे एक सुंदर रंग निकल के पूरे कमरे में फैल जाता है। सारा कमरा रंग बिरंगी रोशनी से नहा रहा था। ये सब देखकर कुणाल खुश हो जाता है और वो भी आलू के बच्चों के साथ एक्वेरियम के पास पहुँच जाता है।
ये तुम लोग कैसे कर रहे हो? मुझे भी करना है। हाँ हाँ क्यों नहीं? तुम्हें जो भी मछली अच्छी लगती है, उसके ऊपर हाथ रखो।
कुणाल बाहर से ही उस मछली की तरफ़ उंगली करता है। वो आलू उसकी उंगली को पकड़ लेता है और तभी एक रोशनी कमरे में हो जाती है। अब तो कुणाल को बहुत मज़ा आ रहा था। वो भी उन आलू के बच्चों के साथ ये सब करने लगा।
सुनो बच्चों, बहुत हो गया। अब इधर आ जाओ और यहाँ आकर बैठ जाओ।
सारे बच्चे वापस से उछलते कूदते हुए मेज पर आकर बैठ जाते हैं।
माफ़ करना, आप लोग हम लोगों की वजह से परेशान तो नहीं हो गए।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हम परेशान नहीं हैं, लेकिन हाँ, हमें अचंभा ज़रूर हो रहा है। हमने कभी नहीं सुना था कि सब्ज़ियाँ भी जादुई होती हैं। ये सुनकर jadui aalu मुस्कुरा देता है।
क्या तुम सब मेरे कमरे में चलना पसंद करोगे? मेरे कमरे में बहुत अच्छे अच्छे खिलौने हैं, किताबें हैं और बहुत सारे रंग भी हैं। हम लोग सुंदर सुंदर चित्र बनाएँगे।
आलू के बच्चे कुणाल के साथ उसके कमरे में चले जाते हैं। आलोक, प्लीज़ जल्दी से खाना बना लो, बहुत तेज भूख लगी है और फिर मुझे अपनी दवाई भी लेनी है।
अरे हाँ सुमन, इन सब में मैं भूल ही गया। क्या तुम बीमार हो?
अ, नहीं, मैं बीमार नहीं हूँ, लेकिन मैं अपाहिज हूँ, चल फिर नहीं सकती। थोड़ा बहुत जो काम कर सकती हूँ उतना ही करती हूँ, वरना पूरा दिन या तो बिस्तर पर लेटी रहती हूँ या इस चेयर पर बैठी रहती हूँ।
ओहो, सुनकर बुरा लगा। क्या तुम बचपन से ऐसी हो?
ये सुनकर सुमन की आँखों में आँसू आ जाते हैं। तब आलोक jadui aalu को सारी बात बता देता है।
बस तब से सुमन व्हील चेयर पर है। तुम लोग बातें करो, मैं खाना बना दूँ, वरना सुमन की दवाई का टाइम निकल जाएगा।
ये कहकर आलोक रसोई में चला जाता है। वो खाना बनाने लगता है। तभी jadui aalu उसके पास आता है।
अरे तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे साथ आकर बैठो, खाना तो मैं एक मिनट में तैयार कर दूँगा। क्या तुम्हें खाना बनाना भी आता है? नहीं मेरे दोस्त, मेरे पास जादू है। मैं सारे काम जादू से करता हूँ। चलो तुम बाहर आओ।
बाहर आकर jadui aalu अपने बच्चों को आवाज लगाता है। सब लोग बाहर आ जाते हैं। फिर छोटे छोटे ग्लास में वो अपने बच्चों के लिए ताकत का पानी डाल देता है। सुमन, आलोक और कुणाल के लिए बढ़िया खाना मंगा लेता है। आलू के छोटे छोटे बच्चे एक दूसरे के ग्लास को छीन छीन कर उसका पानी पी रहे थे।
मैं जादू से हर चीज कर सकता हूँ, लेकिन अपने बच्चों की शरारतें खत्म नहीं कर सकता। ये पूरा दिन एक दूसरे के साथ इसी तरह की छेड़छाड़ करते रहते हैं।
ये तो बहुत अच्छी बात है, बच्चे इसी तरह ही हंसते खेलते अच्छे लगते हैं। सब लोग खाना खा चुके थे। jadui aalu अपने जादू से वो सब कुछ हटा देता है। सुमन के काम ना करने के कारण आलोक घर पर इतना ध्यान नहीं दे पाता था। jadui aalu अपने जादू से घर को सुंदर बना देता है। ये देखकर आलोक jadui aalu से कहता है,
मैंने देखा है तुम्हें सचमुच में जादू आता है। क्या तुम जादू से सुमन को ठीक कर सकते हो? मैं तो अभी बस यही करने वाला था कि तुम बोल पड़े। चिंता मत करो मेरे दोस्त, सुमन अभी अपने पैरों पर खड़ी भी होगी और चलेगी भी।
jadui aalu अपने दोनों हाथों को सुमन की कमर पर फेरने लगता है। उसमें से निकलती हुई सुनहरी रोशनी सुमन की कमर के अंदर जा रही थी और जैसे जैसे वो रोशनी अंदर जा रही थी, सुमन सीधी होकर बैठ गई और फिर एकदम से खड़ी हो गई और फिर इधर उधर चलकर देखने लगी। मैं ठीक हो गई हूँ आलोक, देखो कुणाल देखो, मैं ठीक हो गई हूँ, मैं ठीक हो गई हूँ। Thank you so much jadui aalu. आलोक खुश होकर सुमन को गले लगा लेता है। कुणाल भी अपनी माँ के गले लगकर बहुत खुश होता है।
बाबा बाबा देखो ये कैसे रो रही है, भला कोई खड़ा होने पर भी रोता है? मेरे बच्चों, ये बहुत दिनों से खड़ी नहीं हुई थी, इनको कमर में चोट आई थी। आज जब ये खड़ी हुई हैं तो ये इसलिए खुश हैं और रो रही हैं। तुम अभी छोटे हो, जब बड़े हो जाओगे इन सब बातों को समझने लगोगे। बाबा, आपने इनको जादू से ठीक कर दिया तो हमें अपने जादू से बड़ा कर दो। ओ मेरे प्यारे बच्चों, ये जादू तुम लोगों पर इस तरह काम नहीं करेगा। तुम्हें अपने हिसाब से ही बड़ा होना होगा और जब तुम बड़े हो जाओगे तो तुम खुद मेरी तरह jadui aalu बन जाओगे।
मैं वो शब्द कहाँ से लेकर आऊं जिससे मैं तुम्हारा धन्यवाद कर सकूं? भगवान ने लगता है तुम्हें मुझे ठीक करने के लिए ही यहाँ भेजा है और तुम्हारे बच्चे सचमुच में बहुत प्यारे हैं, कितनी प्यारी बातें करते हैं। <laughs> तभी आलोक के फोन पर एक फोन आता है और वो परेशान हो जाता है। क्या हुआ आलोक, तुम परेशान क्यों हो गए? किसका फोन था?
कुछ नहीं, मेरे दोस्त का फोन था, उसे मैंने जॉब के लिए बोला था, जहां बात करी थी उसने मना कर दिया।
अच्छा कोई बात नहीं, तुम परेशान मत हो, मैं अब ठीक हो गई हूँ ना। तुम सब अपनी तरफ ध्यान दो और कहीं ना कहीं तुम्हें जॉब जरूर मिल जाएगी।
तुम अपना काम क्यों नहीं करते? अब तुमसे मैं क्या छुपाऊं? जब बुरा वक्त आता है तो हर तरफ़ से मार पड़ती है। मेरी जॉब चली गई, कितना पैसा इलाज में चला गया। बस थोड़े बहुत पैसे बचे हैं, वो भी कुणाल की फ़ीस वगैरह के लिए। परेशान मत हो मेरे दोस्त, तुम्हारे पास jadui aalu है ना? बाबा, हमें भी जादू दिखाना है। हाँ हाँ क्यों नहीं, आओ सब मेरे हाथ पकड़ो।
तभी सारे बच्चे अपने बाबा का हाथ पकड़ लेते हैं और jadui aalu आलोक को ढेर सारा पैसा देता है।
अब तुम अपना काम शुरू करो।
आलू के बच्चे ये सब देखकर बहुत खुश होते हैं और आलोक, सुमन और कुणाल भी। फिर jadui aalu अपने बच्चों के साथ वहां से चला जाता है। आलोक काम शुरू करता है। जल्दी ही उसे अपने काम में बहुत तरक्की मिलती है, जिससे अब आलोक और उसका परिवार सभी खुश थे। वो हमेशा jadui aalu और उसके प्यारे प्यारे बच्चों को याद करते थे।